जय जवान जय किसान दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल sarkariyojana में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि दोस्तों हम सभी वीडियो में आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आते रहते हैं, वैसे ही इसी वीडियो में हम आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आए हैं और वह जानकारी दोस्तों राशनकार्ड से संबंधित। केंद्र सरकार ने हाल ही में दोस्तों एक आदेश जारी किया है और वह राशनकार्ड से संबंधित योजना के बारे में जारी किया है, तो उसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो दोस्तों आप शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा ये वीडियो आपको कितना हेल्पफुल लगा, कितना अच्छा लगा। दोस्तों केंद्र सरकार ने आदेश जारी किया है कि one nation one ration card योजना कहीं से भी खरीद सकेंगे राशन, आधार कार्ड से होगा लिंक। तो आपका जो नया राशनकार्ड आप बनेगा वह आधार कार्ड से आपको उसको जुड़वाना होगा, लिंक करवाना होगा। तो उसमें आधार नंबर आप पहले ही दे दें, जिससे बाद में आपको पैसे का खर्चा ना आए। दोस्तों अब राशन के लिए आपको राशन डीलर के चक्कर काटने नहीं पड़ेंगे। इसके लिए आपको किसी भी राशन डीलर से जाकर आप सामान ले सकते हैं, चाहे आप देश के किसी भी हिस्से में रह रहे हो, सब जगह एक ही राशनकार्ड से आपको राशन मिल जाएगा। ये केंद्र सरकार की बहुत ही अच्छी योजना है, तो इसके बारे में चर्चा करते हैं, इसके आदेश के बारे में पूरी हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखते रहें। यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कर लें। यदि आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दें, जिससे सभी तक यह जानकारी पहुंच पाए, तो अपने सभी किसान भाई, सभी युवा भाई इस योजना का बारे में जानकारी ले सकें, तो इसके बारे में अपडेट रह सकें। तो केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने इसकी घोषणा की है, तो इसके बारे में देखते हैं दोस्तों। तो ध्यान से मैं आपको बताऊंगा, तो पूरी जानकारी आपको ध्यान से देखनी है। तो केंद्र सरकार ने दोस्तों वन नेशन वन टैक्स मतलब जीएसटी की तर्ज पर, तो जीएसटी की तर्ज पर one nation one ration card योजना यानी one nation one ration card scheme को शुरुआत करने की तैयारी कर रही है, जिसके लिए आधार कार्ड को जोड़कर एक देश एक राशनकार्ड योजना को शुरू किया जाएगा। दोस्तों कोई भी देश का नागरिक जिसके पास राशनकार्ड है वह देश के किसी भी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी पीडीएस दुकान से अपना राशन खरीद सकेगा। दोस्तों इस सरकारी योजनाओं का फायदा सबसे ज़्यादा उन लोगों को मिलेगा जो नौकरी करने के लिए किसी दूसरे राज्य में रह रहे हैं और इसके साथ ही राशन की जो उनकी ज़रूरत है वो समय पर पूरी नहीं हो पा रही है। दुकानों पर पॉइंट ऑफ सेल की मशीनें लगाई जाएंगी, तो उन लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद योजना रहने वाली है। जो अपने घर से दूर कहीं पर नौकरी कर रहे हैं, परिवार समेत वहाँ रहे हैं, तो उनका राशनकार्ड बना हुआ है लेकिन राशनकार्ड से वो राशन नहीं ले पा रहे हैं, तो उनके लिए ये योजना बहुत ही फायदेमंद रहने वाली है। दोस्तों इसके अलावा देश के कई राज्यों में इस तरह यानी one nation one ration integrated management system यानी जो पीडीएस सिस्टम है उसके नाम से चल रहा है। दोस्तों केंद्र सरकार एक देश एक राशनकार्ड योजना के लिए जीएसटी की तरह one nation one ration card के लिए एक अलग से डेटाबेस तैयार कर रही है और डेटाबेस के तैयार होते ही इस योजना की शुरुआत हो जाएगी। और उस योजना की दोस्तों जैसी शुरुआत होगी तो उसका वीडियो बनाकर भी हम आपके लिए पहुंचा देंगे, तो आप हमारे चैनल को Subscribe कर लें ताकि वीडियो को शेयर कर दें। दोस्तों देश में इंटीग्रेटेड जो मैनेजमेंट पीडीएस है वह शुरू होने से प्रधानमंत्री को भारत को डिजिटल इंडिया बनाने में मदद मिलेगी।
तो ये कहना है दोस्तों, जो प्रधानमंत्री है इस योजना का लाभ किन किन लोगों को मिलेगा, क्या क्या इस योजना के लाभ हैं, तो उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो हमारे जो वर्तमान जो केंद्रीय मंत्री हैं रामविलास पासवान, उन्होंने भारतीय खाद्य निगम यानी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी एफसीआई और केंद्रीय भंडारण निगम यानी सीडब्ल्यूसी और राज्य भंडारण निगम के साथ हुई बैठक में इस सिस्टम को पूरे देश में शुरू करने का निर्णय लिया है। तो उन्होंने बताया कि राशनकार्ड को डिजिटल करने से देश में डिपो होल्डर द्वारा हो रहे जो भ्रष्टाचार है उस पर रोक लगेगी। यानी अब जो डीलर बीच में राशन खा जाते हैं आपका, या गरीबों को परेशान करके कि आपका अंगूठा नहीं आ रहा है, ये दिक्कत आ रही है, वो दिक्कत आ रही है, इस प्रकार आप परेशान करते थे, अब वो उनकी नहीं चलने वाली है। तो अब दोस्तों कहीं से भी आप अपना राशन ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून यानी कुशल के कुशल जो क्रियान्वयन है उसके लिए पूर्ण कंप्यूटरीकरण, खाद्यान्नों के भंडारण और वितरण में पारदर्शिता और F C I, C W C एवं एस डब्ल्यू सी डिपो के ऑनलाइन सिस्टम के साथ समन्वय से देश में हो रहे अन्न की जो कालाबाजारी है उस पर रोक लगेगी, उसको रोका जा सकेगा। दोस्तों हाल ही में किन किन राज्यों में हो रहा है तो वो आपको बता दूं कि आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, झारखंड, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, राजस्थान, तेलंगाना और त्रिपुरा राज्यों में पहले से ही यह इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट पीडीएस सिस्टम में चल रहा है, यानी अंगूठा लगाने के बाद में आपको राशन मिल रहा है। दोस्तों एक साल के अंदर अंदर बाकी के जो अन्य राज्य हैं उन्हें भी इससे जोड़ा जाएगा। जो उचित मूल्य की दुकान है, फेयर प्राइजेस शॉप हैं, उसमें पहले से ही 78% यानी अठहत्तर प्रतिशत पॉइंट ऑफ सेल मशीनें लगाई जा चुकी हैं। दोस्तों एक राष्ट्र एक राशनकार्ड है, इस योजना को लागू करने का के प्रति केंद्र सरकार का उद्देश्य क्या है, तो इसका फायदा क्या होने वाला है, तो उसके बारे में देख लेते हैं। तो एक राशनकार्ड, एक राष्ट्र एक राशनकार्ड जो कि सभी लाभार्थियों, जितने भी लाभार्थी हैं, विशेष रूप से जो प्रवासी लोगों के लिए राशन की उपलब्धता सुनिश्चित करना इसका प्रमुख उद्देश्य है। दोस्तों लोग अपनी पसंद की जो राशन शॉप है उससे पीडीएस सामग्री वितरण प्रणाली का उपयोग करके राशन प्राप्त कर सकेंगे। इसके अलावा दोस्तों बता दूं आपको कि जो भारतीय खाद्य निगम, केंद्रीय भंडारण निगम एवं राज्य भंडारण निगम में 612 लाख टन अनाज स्टोर होता है, जो 81 करोड़ लोगों को बांटा जाता है, जिसकी कालाबाजारी धड़ाधड़ धड़ल्ले से चल रही है, तो उसको रोकने के लिए केंद्र सरकार ने इस योजना का लागू करने का फैसला लिया है। तो ये योजना दोस्तों आपको कैसी लगी कि राशन वन ने नेशन one ration card योजना आपको कैसी लगी, तो उसके बारे में दोस्तों आप अपनी राय जरूर दें। तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा, तो ये योजना आपको कैसी लगी। इसके अलावा दोस्तों और भी किसी योजना पर आप वीडियो बनाकर कर जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। कमेंट हम आपके कमेंट पढ़ते रहते हैं, तो हम आपको उस योजना के बारे में जो भी जानकारी होगी वो उपलब्ध करवाने का पूरा प्रयास करेंगे। इसके अलावा दोस्तों आपसे एक निवेदन है, आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल Subscribe के बटन को दबाकर चैनल को Subscribe कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाली सभी सरकारी योजनाओं की जानकारी या अन्य किसी को tractor लोन हो गया, कोई कृषि यंत्रों पर लोन हो गया, हेरा प्लाऊ थ्रेसर आदि पर कोई लोन मिलता है या सब्सिडी मिलती है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों जो किसान है, किसानों के खेतों में जो सबसे बड़ी समस्या है वह तारबंदी की समस्या है। यहाँ पर जो आवारा पशु हैं वो घुस जाते हैं, मतलब उसके बाद उनको तारबंदी के लिए मजबूर होना पड़ता है। तो उस पर भी दोस्तों जो राज्य की सरकारें हैं वो सब्सिडी दे रही हैं, तो सब्सिडी के बारे में पूरी जानकारी का वीडियो हम जल्दी आपके लिए लेकर आने वाले हैं, तो हमसे जुड़े रहें दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को शेयर करते रहें।